टेक्नोलॉजी आती है तो ये स्वाभाविक है कि एक नॉर्मल जो नौकरियां होती हैं उनके ऊपर खतरा होता है, लेकिन एआई साधारण नौकरियों के बजाय जिनको अपन क्रिएटिव जॉब्स बोलते हैं उनके ऊपर एक बड़ा खतरा पैदा करने वाला है। जो इसके जनक हैं डॉक्टर जेफरी हिंटन, यानी जिन्होंने इसकी शुरुआत की थी, उन्होंने इस बात से नाराज होकर और एआई के बढ़ते हुए प्रयोग को देखकर इस्तीफा तक दे दिया कि ये मानव सभ्यता के लिए अच्छा नहीं है। गूगल के सीईओ सुंदर पिचाई, ट्विटर के मालिक एलन मस्क, बहुत सारे बड़े-बड़े लोगों ने इसको लेकर बड़ा एक खतरा जताया है। और आजकल सबसे अधिक यदि चर्चा में है तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है। अब आपके मन में एक सवाल जरूर उठेगा, क्या सर आने वाले समय में क्या जॉब कंप्लीट खत्म हो जाएंगे, क्या टीचिंग पे भी इसका प्रभाव पड़ेगा? निश्चित रूप से एआई का जो वर्तमान स्वरूप आ रहा है और जो चैट जीपीटी को आप सुन पा रहे हैं और चैट जीपीटी को यदि आपने प्रयोग किया है तो इसके जो परिणाम हैं वो सरप्राइज करने वाले हैं और आप इसके परिणामों को देखकर ये लगेगा आपको कि आने वाला समय बड़ा चुनौतियों भरा है। मैं इस वीडियो के माध्यम से कोई तनाव नहीं दे रहा आप लोगों को, लेकिन मैं आपको सचेत कर रहा हूं कि हमें समय के साथ चलना पड़ेगा। यदि मान लीजिए हम एआई के संभावित खतरों को लेकर और ये वकालत करें कि इसको बंद करना चाहिए, बहुत सारे देशों ने इसको बैन करने की सिफारिश की है, क्योंकि एआई 46% यानी 46% प्रशासनिक कार्य करेगा। 46% प्रशासन, अ, के जितने भी कार्य हैं वो एआई कर लेगा, मतलब जरूरत ही नहीं पड़ेगी अधिकारी कर्मचारियों की। 44%, 44% लीगल कार्य, यानी जो अपने लीगल एडवाइजर्स की आपको जरूरत पड़ती है उसकी जरूरत ही नहीं पड़ेगी, 44% कार्य करेगा। बैंकों में जितने लिपिक संबंधी कार्य हैं, ऑपरेटर संबंधी कार्य हैं, डाटा ऑपरेटर हैं, उन सब की पोस्टें कंप्लीट खत्म हो जाएगी। फोटोग्राफर्स लगभग खत्म हो जाएंगे, क्योंकि एआई इतनी गजब की फोटोएं बनाएगा कि एक नॉर्मल फोटोग्राफर मुकाबला ही नहीं कर पाएगा। ग्राफिक डिजाइनर के ऊपर एक बड़ा संकट पैदा हो जाएगा कि आप इसको आदेश देंगे, निर्देश देंगे और ये बहुत जल्दी आपको त्वरित रूप से एक ऐसी डिजाइन बना के प्रस्तुत कर देगा जो 20 डिजाइनर भी नहीं बना सकते। मास कम्युनिकेशन, जो पत्रकारिता के लिए अपन कोर्स करते हैं, ये आपके ऊपर एक संकट पैदा कर देगा। ये मात्र एक निर्देश के ऊपर एक बड़ा से बड़ा सुंदर आर्टिकल आपको लिख के दे देगा, जो 3 लोग पूरे दिन में डिस्कशन करके बनाते थे वो सिर्फ 10 मिनट में बना देगा।
पहले हम गूगल के ऊपर हेल्प लेते हैं, गूगल पे कुछ डाला तो गूगल बहुत सारे लिंक डालता था, उनमें से किसी चीज को सिलेक्ट करना होगा। चैट जीपीटी एक ऐसा ऐप है जिस पे आपने कुछ भी डाला वो डायरेक्ट आपको उसका आंसर देगा, आप जो पूछना चाहते हैं उसका आंसर देगा और हर सूचना आपसे भी लेगा और उसको अपडेट करेगा। ये इतना शक्तिशाली माध्यम बनता जा रहा है चैट जीपीटी कि आप दुनिया की पूरी इंफॉर्मेशन सिर्फ एक कमांड के ऊपर ले सकते हैं। अब जो काम 500 लोग करते थे वो एक चैट जीपीटी अकेला करेगा, तो ये स्वाभाविक है कि नौकरियाँ खत्म होंगी। अब आपके जेहन में आएगा कि सर ये तो बड़ा समस्या है, इसको बंद करना चाहिए, गांधी जी हमें बड़े सही लगते हैं, गांधी जी ने कहा कि मशीनों का प्रयोग सही नहीं है, बेरोजगारी का संकट पैदा हो जाएगा। मान लीजिए हम गांधी जी की इस बात को मानते तो क्या आज मैं आप लोगों से लाइव संवाद कर रहा होता? यह तय है कि आने वाले पाँच सालों में अस्सी प्रतिशत तक नौकरियाँ समाप्त कर देगा एआई, ऐसी संभावना बताई गई है, जरूरी नहीं है। क्योंकि आपको कोई कंटेंट राइटर रखना, मान लो कि हम पब्लिशन का काम करते हैं, उन्हीं एजुकेशन ऐप है या पब्लिकेशन का काम है अपना, हमें वहाँ बीस कंटेंट राइटर चाहिए, जरूरत ही नहीं पड़ेगी। एआई चैट जीपीटी अकेला वो बीस का काम कर देगा, यानी उन बीस लोगों को रिप्लेस कर दिया इसने। हर काम बहुत आसानी से, आपको किसी चीज का अनुवाद करना है, अनुवादक की जरूरत पड़ती है, नहीं पड़ेगी। बहुत सारे काम, आपको डॉक्टर के पास जाना है, डॉक्टर से राय लेनी है, आप चैट जीपीटी के माध्यम से तुरंत डालिए, आपकी बीमारी के अकॉर्डिंग आपको सबसे बेस्ट, अ, दवाइयाँ बता देगा। आप किसी भी प्रॉब्लम से गुजर रहे हैं, आपको तुरंत उसका एक सबसे बेस्ट समाधान बताएगा। आप बीस लोगों से वो समाधान नहीं ढूंढ पाएँगे, वो सिर्फ चंद सेकंड में दे देगा। तो आपको नहीं लग रहा कि ये समाज में कितने सारे जॉब के ऊपर संकट पैदा कर देगा? किसी काउंसलर की जरूरत नहीं है, डॉक्टर्स की जरूरत नहीं है, लीगल एडवाइजर की जरूरत नहीं है, फोटोग्राफर की जरूरत नहीं है, डिजाइनर की जरूरत नहीं है, आर्किटेक्चर की जरूरत नहीं है। बहुत सुंदर बिल्डिंग का नक्शा बना के दे देगा, जो आर्किटेक्चर बना ही नहीं सकता पंद्रह दिन में, उसे मात्र दस मिनट में डिजाइन कर देगा। जो आपने इमेजिन किया है ये चीज यहाँ ऐसे होनी चाहिए, वैसी डिजाइन आ जाएगी आपके सामने।